Welcome back my dear students of grade 9. As you know, we are doing the third chapter of history, that is Nazism and the rise of Hitler. तो पहले हम रिकैप कर लेते हैं, फिर स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। क्या क्या किया है अभी तक हमने इस चैप्टर में कि फर्स्ट वर्ल्ड वार होती है 1914 से 1918 तक। उसमें दो पार्टीज थी, Allies group and the Central Power. और जिसमें अलाइज ग्रुप विनर पार्टी बनता है और सेंट्रल पावर डिफीट हो जाती है, हार जाती है। और उसमें कौन है? जर्मनी। जर्मनी की हार हो जाती है। तो उसके बाद जो जर्मनी में राजा था वो अपना सिंहासन छोड़ देता है, गद्दी छोड़ देता है। तो वहाँ पर एक नई गवर्नमेंट बनती है, दैट इज़ रिपब्लिक। उसका नाम है वेमर रिपब्लिक, क्योंकि वेमर प्लेस पर बनी है तो उसका नाम बन जाता है वेमर रिपब्लिक। वो डेमोक्रेटिक है, इलेक्ट किया जाता है उसको। पर जर्मनी के लोग उसके अगेंस्ट हो जाते हैं, क्योंकि जो फर्स्ट वर्ल्ड वार में जब उनकी हार होती है तो उनको एक ट्रीटी साइन करनी पड़ती है। वो काफ़ी हार्ड ट्रीटी थी, उसमें कुछ शर्तें थी जिसको वो जर्मनी मानने के लिए मजबूर था। उस ट्रीटी पर साइन किसने किया था? वेमर रिपब्लिक, उस गवर्नमेंट ने। तो जिस कारण से वो लोग उसके अगेंस्ट हो जाते हैं कि इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग उनको काफ़ी इंसल्ट सहनी पड़ी है और वहाँ की इकोनॉमिक कंडीशंस भी ख़राब हो चुकी हैं। और उसके बाद जो इफ़ेक्ट होते हैं वार के, जो लड़ाई के बाद वहाँ की हालत हो गई है जर्मनी की, तो उसका रिस्पॉन्सिबल भी वो वेमार रिपब्लिक को ही ठहराया जाता है। तो उस समय ज़्यादा स्ट्रेस किस पर दिया जाता है? जो सोल्जर्स लाइफ के ऊपर। तो इस तरह से पूरा लोगों का ये माइंड सेट हो जाता है कि हमने इस इंसल्ट का रिवेंज लेना ही है, तो हमें ऐसे लीडर की ही ज़रूरत है और हमें डेमोक्रेटिक रूल नहीं चाहिए। तो उसके बाद आप देखेंगे कि वहाँ की पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कंडीशन कैसी हो गई थी जर्मनी की। In this video we will study about the same, that is political radicalism and economic crisis. Political radicalism, radical mean changes, political राजनीति में क्या-क्या चेंजेस आए और इकोनॉमिकली जर्मनी के हालात कैसे हो गए, तो इसके बारे में हम स्टडी करेंगे इस वीडियो में। The birth of Weimar Republic coincided with the revolutionary uprising of the Spartacist League on the pattern of Bolshevik Revolution in Russia. Spartacist League क्या थी? एक नई पार्टी बनी थी जो चाहती थी कि जर्मनी में एक ऐसी गवर्नमेंट बने जो जैसी कि रशिया में बोल्शेविक पार्टी के आने पर बनी थी, that is communist party, communism के ऊपर बेस होनी चाहिए, यानी सारी पावर सेंटर में कंट्रोल होनी चाहिए। वो ऐसी गवर्नमेंट वहाँ पर चाहते थे। पर जो वेमार रिपब्लिक थी वो डेमोक्रेटिक थी, वो ऐसा कुछ चेंज नहीं चाहती। वो जो चाहते थे कि सोवियत वर्कर्स या सेलर्स ने जैसे ही काम किया है, यानी सारा जो सिस्टम था उनका सेंट्रलाइज्ड हो गया था, तो वैसा ही सिस्टम जर्मनी में भी स्टार्ट हो जाना चाहिए। पर इस वेमार रिपब्लिक को ऐसा सही नहीं लग रहा था, जिस कारण दोनों के बीच में वेमार रिपब्लिक और स्पार्टिस्ट लीग दोनों के बीच में क्लैशेस शुरू हो गए थे। The political atmosphere in Berlin was charged with the demands for the Soviet style governance. और बर्लिन में वो सोवियत स्टाइल गवर्नमेंट चाह रहे थे, जिस कारण से थोड़े से उनका जो एटमॉस्फेयर था चेंज होता जा रहा था। Those opposed to this, such as socialists, Democrats, Catholics, met in Weimar to give shape to the democratic republic. और जो लोग इसके अगेंस्ट थे और ये चाहते थे कि एक ऐसी गवर्नमेंट बननी चाहिए जो रिपब्लिक हो, डेमोक्रेटिक हो, वो अलग से वेमार प्लेस पे मिले ताकि अपने डेमोक्रेटिक आइडियाज़ को थोड़ा सा और शेप दे सके। The Weimar Republic crushed the uprising with the help of war veterans organization called Free Corps. तो वेमार रिपब्लिक ने जो उनके अगेंस्ट आवाज़ उठा रहे थे, कौन आवाज़ उठा रहा था? That is स्पार्टिस्ट लीग। उनके अगेंस्ट जो आवाज़ उठा रहे थे उनके सप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए उन्होंने किसकी हेल्प ली? War veterans. वार वेटरन्स कौन होते हैं? जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई थी उसमें काफ़ी सोल्जर्स ने पार्टिसिपेट किया था और कुछ सोल्जर जो उसमें से बच गए थे, कुछ की डेथ हो गई थी, जो बच गए थे उन्हें कहते हैं वार वेटरन्स। तो वो उनकी हेल्प से इस अपराइजिस को जो उसके अगेंस्ट मूवमेंट चल रही थी उसको दबाने की कोशिश कर रहे थे। The angry Spartist later founded the Communist Party in Germany. और इसी स्पार्टिस्ट लीग ने आगे चलकर जर्मनी में कम्युनिस्ट पार्टी एस्टेब्लिश की थी, यानी कम्युनिज्म लेकर आए थे। Communist and the socialist henceforth become irreconcilable enemies, एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे communist and socialist. Communist means Spartist party and socialist means Weimar Republic. Could not make common cause against the Hitler. Both revolutionaries and militant nationalists carved for the radical solution.
और इन दोनों के बीच में जो क्लैशेस हो रहे हैं तो उसका फ़ायदा कौन उठाएगा? Third person that is Hitler. तो ये था वहाँ की जो पॉलिटिकल चेंजेस आ रहे थे जर्मनी में। अब हम देखेंगे वहाँ पर इकोनॉमिकली क्या-क्या चेंजेस आ रहे थे। Political radicalization was only heightened by the economic crisis of 1923. Germany had fought the war largely on loans and had to pay the reparation in gold. Germany जब वार में हार गया था और जो भी उसने वार में जितना भी खर्च हुआ था वो उसने लोन लिया था और साथ में उसको रिस्पॉन्सिबल ठहराया गया था कि जितना भी नुकसान हुआ है उसका कंपनसेशन कौन देगा? जर्मनी। और कितना कंपनसेशन था? If you remember that is six billion pounds. 1918 से लेकर 1923 तक तो जर्मनी ने उस लोन को वापस करता रहा, पर बाद में उसने कहा 1923 में अब मैं और इस लोन को वापस नहीं कर सकता, तो उसने इसे वापस करने से मना कर दिया। रेपरेशन क्या होता है? कंपनसेशन, जो उस पर देना था वापस, तो उसे वापस करने से मना कर दिया। The depleted gold reserve at that time resources were scarce, क्योंकि उसके पास अब रिसोर्सेज भी नहीं थे, क्योंकि हमने लास्ट वीडियोस में पढ़ा था कि जो राइनलैंड एरिया था, जो मेन जहाँ पर ज़्यादा सोर्सेज थे, कोयल गोल्ड रिजर्व थे, तो उस पर फ्रांस का कंट्रोल हो गया था। जो थोड़े बहुत रिसोर्सेज बच गए थे उसकी हेल्प से जर्मनी कोशिश कर रहा था अपनी इंडस्ट्री को डेवलप करने की, पर अब उसने मना कर दिया था रेपरेशन से देने से, यानी कंपनसेशन जो वापस कर रहा था वापस देने से मना कर दिया था। 1923 जर्मनी ने जैसे ही मना किया तो फ्रांस ने, क्योंकि उसमें फ्रांस भी शामिल था जिसको वो कंपनसेशन दे रहा था, तो उसने वहाँ के इंडस्ट्रियल एरिया रूर पर अपना कंट्रोल कर लिया। रूर एक वहाँ पर जर्मनी में एक रिवर है, उसके आसपास काफ़ी कोयल माइंस थी और ये एरिया कहाँ पर है? राइनलैंड में था। तो इस पर उसने फ्रांस ने अपना कंट्रोल कर लिया। तो ऐसी सिचुएशन पर कंट्रोल पाने के लिए कि अब तो हमारे पास कुछ भी नहीं रहा, इंडस्ट्रियल को डेवलप करने के लिए कोई रिसोर्सेज नहीं है, तो जर्मनी ने डिसाइड किया कि हम पेपर करेंसी प्रिंट करनी शुरू कर दें, क्योंकि उनके पास अब पैसा नहीं है। तो इस सिचुएशन से उबरने के लिए उन्होंने डिसाइड किया हम पेपर छापने, पेपर करेंसी छापनी शुरू कर देंगे। उन्होंने अपनी मनी यानी जो उनकी मार्क करेंसी थी उसको ज़्यादा प्रिंट करना शुरू कर दिया, जिसका क्या होता है, गलत इफ़ेक्ट हुआ, उनकी जो प्रिंटेड मनी ज़्यादा सर्कुलेशन में आ गई, ज़्यादा मार्केट में मनी आ गई, जिस कारण से वहाँ की जो जर्मनी की करेंसी थी that is mark, उसकी वैल्यू कम होनी शुरू हो गई। क्योंकि अगर आपके पास ज़्यादा पैसे आ जाते हैं तो आप किसी भी गुड्स की ज़्यादा प्राइस देने के लिए तैयार हो जाते हो, जिस कारण से क्या होता है मार्केट में प्राइसेस बढ़ने शुरू हो जाते हैं। तो that is the wrong thing in the economy. तो उस समय जब जो भी वैल्यू होती है किसी की करेंसी की डॉलर में डिसाइड की जाती है, तो डॉलर में मार्क की वैल्यू काफ़ी कम होती जा रही थी। US dollar equal to twenty four thousand mark के बराबर हो गया, जुलाई में three lakh fifty three thousand. ठीक है, आगे यानी उसकी वैल्यू धीरे धीरे कम होती जा रही थी और ऐसा लग रहा था कि अब छोटी सी कोई भी अगर वस्तु लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको काफ़ी मनी देनी पड़ेगी। जैसा कि इस पिक्चर में अगर आप देखो तो जहाँ भी यही दिखाया गया है कि एक ब्रेड का पीस लेने के लिए तो वहाँ पर उन्हें बास्केट भरकर पैसे ले जाने पड़ेंगे। That is the situation in the Germany in 1923. The value of the mark collapsed. Mark की वैल्यू कोलैप्स मीन्स कम होती जा रही थी। Prices of the goods soared और गुड्स के प्राइसेस बढ़ते जा रहे थे क्योंकि ज़्यादा प्रिंटेड मनी सर्कुलेशन में आ चुकी थी। The image of the German carrying cartloads of currency notes to buy a loaf of bread was widely publicized, evoking worldwide sympathy. तो जर्मन में मोस्टली इस सिचुएशन को दिखाने के लिए अलग अलग तरह के पोस्टर बनने शुरू हो गए, जिससे उन्हें वर्ल्ड वाइड सिंपथी मिली कि एक लोफ ऑफ ब्रेड, एक पीस लेने के लिए ब्रेड का आपको cart loads of currency, currency यानी बहुत ज़्यादा मनी की ज़रूरत होगी जो आपको ले जानी पड़ेगी, बास्केट भरकर आपको पैसा चाहिए तो आपको एक पीस ब्रेड का मिल सकता है। This crisis came to be known as hyperinflation, a situation when prices rises phenomenally high. तो इस सिचुएशन को हम कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन। क्या होती है इन्फ्लेशन? जब गुड्स के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ने शुरू हो जाते हैं, that situation is known as hyperinflation. Eventually this time the American intervened and bailed German out of the crisis and introduced the Dawes Plan, which reworked the terms of reparation to ease the financial burden on the German. तो ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशन में अमेरिका ने जर्मनी की हेल्प करनी चाहिए। अमेरिका जर्मनी की थोड़ा की तरफ थोड़ा सा सिंपथाइज्ड हो गया, तो उसने डिसाइड किया कि वो जर्मनी की हेल्प करेगा इस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए। तो उन्होंने एक प्लान इंट्रोड्यूस किया, दैट इज़ डेविस प्लान। तो ये प्लान बनाया गया था चार्ल्स जी डेविस ने बनाया था, जिसके नाम पर ही उसका प्लान का नाम बन गया डेविस प्लान। डेविस प्लान क्या था कि जब जर्मनी ने मना कर दिया था कि वो रेपरेशन यानी जो कंपनसेशन था वॉर का वो वापस नहीं करेगा, तो उन्होंने कहा कि आप ऐसा डिसाइड मत कीजिए, तो आप रेपरेशन को वापस करते रह जाइए, हम उसका थोड़ा सा कम कर देंगे और साथ में आपकी इंडस्ट्री को डेवलप करने में हम पूरी हेल्प करेंगे। तो इस तरह जो जर्मनी पर जो फाइनेंशियल बर्डन ज़्यादा हो रहा था उसको कम करने में अमेरिका ने हेल्प की। क्लियर? पर ये जो सिचुएशन अब चेंज हो गई थी कि धीरे धीरे चेंज होती थी, उनका बर्डन कम होने लगा, पर 1929 में ये जो स्टेबिलिटी थी वो ख़त्म हो गई। वहाँ पर अचानक क्या हुआ, डिप्रेशन हो गया। डिप्रेशन क्या होता है और इसने पूरे वर्ल्ड को कैसे इफेक्ट किया अलॉन्ग विद जर्मनी, कैसे क्या अफेक्ट हुआ जर्मनी पर और पूरे वर्ल्ड पर इस डिप्रेशन का। We will study in the next video. I hope today's concept is clear to all of you. Thank you for watching the video.